Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान स्टेट के stray vacancy round का रिजल्ट आ चुका है और इस रिजल्ट को देखते हुए ये प्रतीत होता है कि स्टूडेंट की मेहनत यहां हार गई है और किस्मत यहां जीत गई है। ये रिजल्ट मैं मेरी लाइफ में पहली बार देख रहा हूं ऐसा रिजल्ट, क्योंकि थर्ड राउंड में जो सीटें आई थी राजस्थान स्टेट में वो बहुत ही कम सीटें थी, यानी कि न के बराबर सीटें थी। लेकिन ऐसा पहली बार हुआ है कि stray vacancy round में इतनी सारी सीटें वैकेंट होके आई हैं। तो इस कारण से जो राजस्थान स्टेट की कट ऑफ है वो काफी ज्यादा लो रह गई है, इतनी ज्यादा लो रही है कि इसकी कोई भी आशा नहीं कर सकता, क्योंकि राजस्थान स्टेट एक बहुत ही हाई कट ऑफ वाला स्टेट है। यहां चाहे कोई सा ही राउंड हो, ऑल इंडिया से कट ऑफ अप रहती है और वो काफी ज्यादा अप रहती है। लेकिन इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि ऑल इंडिया से कट ऑफ काफी डाउन रही है, काफी डाउन रैंक में रही है, ऐसा कभी सोच भी नहीं सकते थे। इससे ऐसा प्रतीत होता है कि जिन स्टूडेंट्स ने admission ले लिया है वो स्टूडेंट ये सोचते हैं कि काश मैं stray vacancy round में, राजस्थान के stray vacancy round में चला जाता तो मेरे को बहुत अच्छा कॉलेज मिल जाता। लेकिन ये भी बात सच है कि हर कोई राजस्थान के stray vacancy round में जा नहीं सकता है, और जाता है तो फिर वो हो सकता है इतनी अच्छी सीटें मिल नहीं पाती। तो ये काफी ज्यादा शॉकिंग रिजल्ट है इस प्रकार से उन स्टूडेंट के लिए जो ऑलरेडी कॉलेज ले चुके हैं। अभी सबसे बड़ा ये हुआ है इसमें, क्योंकि ऑल इंडिया में स्टूडेंट ने seat फिल कर दी स्ट्रे राउंड में और राजस्थान के स्ट्रे राउंड में भी उन्होंने seat फिल कर दी। अगर ये पहले की तरह रिजल्ट डिक्लेयर होता, यानी कि स्टूडेंट को ऑल इंडिया में seat मिल जाती और राजस्थान में seat भी मिल जाती, तो राजस्थान की स्टो कट ऑफ है वो इतनी ज़्यादा डाउन नहीं जानी थी, लेकिन एक ही स्टूडेंट को दो जगह seat मिल जाती उसमें। इसको देखते हुए ऑल इंडिया ने कल शाम को एक नोटिस जारी किया। उस नोटिस में यह बताया गया कि जिन कैंडिडेट को all India stray round में seat अलॉट हो गई है उन कैंडिडेट को स्टेट के stray vacancy round से विडाउट किया जाए, यानी कि उनको उसमें शामिल नहीं किया जाए। उससे काफी फर्क पड़ गया और राजस्थान स्टेट की कट ऑफ काफी डाउन चली गई इसमें, और इतनी डाउन चली गई कि जिसकी किसी को भी आशा नहीं थी यहां पर। अभी मैं आपको एक बार government seat की कट ऑफ बता देता हूं। हालांकि government seat की कट ऑफ थर्ड राउंड से डाउन रही है और वो काफी डाउन रही है, लेकिन पेमेंट seat की कट ऑफ थर्ड राउंड से अप रही है, क्योंकि पेमेंट seat की सीटें ही नहीं बची थी। तो आइए एक बार government seat की कट ऑफ देख लेते हैं। तो यूआर category 27,945 रैंक, यानी कि ये नियर है 27,000 के, यानी कि 650 मार्क्स पर जीएमसी बांसवाड़ा मिल गया है। ओबीसी कैटेगरी 27,795, 649 पर बांसवाड़ा मिल गया है। और शोकिंग देखते हैं ईडब्ल्यूएस में 43,973 रैंक, यानी कि 44,000 के नियर बाई 631 मार्क्स पर जीएमसी 12 मिला है। SC category one lakh fifty two thousand three hundred seven rank, 539 marks GMC 12 मिला है। ST boys candidate one lakh seventy seven thousand six hundred five rank, जिसके मार्क्स थे 520, जीएमसी बांसवाड़ा मिला है। और ST girls candidate one lakh seventy nine thousand sixty one rank, जिसके मार्क्स थे 518, जीएमसी बांसवाड़ा मिला है। ये रिजल्ट देख के ऐसा लगता है कि counseling के अंदर कुछ कमियां हैं जिनके कारण इतनी डाउन कट ऑफ गई है और स्टूडेंट जो डिजायर कर रहे थे इससे अच्छी रैंक वाले स्टूडेंट, उनको counseling में कमियों की वजह से ऐसा हुआ है। ऐसा या तो ऑल इंडिया को एक पहले ही नोटिस दे देना चाहिए था ये कि जिन कैंडिडेट ने ऑल इंडिया में seat अलॉट हो जाएगी वो स्टेट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, तो स्टूडेंट स्टेट में पार्टिसिपेट कर देते, ऑल इंडिया की seat वो छोड़ देते। तो काफी कुछ इसमें counseling में कमियां रही हैं। हालांकि बहुत टाइम तक counseling पेंडिंग रहती है, counseling में गैप दिया जाता है और एक stray vacancy round ऐसा होता है जिसमें एक एक दिन आ, वो है इसमें देखा जाता है, एक ही दिन स्टेट का रिजल्ट डिक्लेयर होगा, उसी दिन ऑल इंडिया का रिजल्ट डिक्लेयर, मतलब एक दिन ही ऐसा होता है जिसमें दोनों का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है और स्टूडेंट को टाइम ही नहीं दिया जाता है, उसमें कॉलेज ज्वाइन करने के लिए टाइम नहीं दिया जाता है। इसके अलावा बाकी सारे और भी बहुत सारे जो वर्क होते हैं स्टूडेंट के लिए, जैसे कि कोई सर्टिफिकेट बनवाना है और है, उसके लिए भी ये टाइम बहुत कम दिया जाता है लास्ट में stray vacancy round में। तो ये स्टूडेंट के लिए काफ़ी बड़ा इसमें नुकसान होता है। तो ये कट ऑफ थी दोनों की, government कोटा की और पेमेंट seat की कट ऑफ। बाकी जैसे ही अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। जिन कैंडिडेट ने राजस्थान में डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट कर रखे हैं और ऑल इंडिया में उनको seat अलॉट हो गई है, राजस्थान में तो उनको अलॉट होने का मतलब ही नहीं है क्योंकि उन स्टूडेंट को बाहर निकाल दिया गया राजस्थान स्टेट से जिनको ऑल इंडिया में seat मिल गई है। तो वो अपने डॉक्यूमेंट्स जो जिनके जमा हैं राजस्थान counseling बोर्ड में, वो फर्स्ट को, थ्री को और फोर्थ नवंबर को ये डॉक्यूमेंट्स ले सकते हैं अपना और ऑल इंडिया में ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी राजस्थान स्टेट की कट ऑफ के बारे में। बाकी अपडेट के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।